कि है पनलो अबरियोंग श्यकर्ण काल तो हाज हमारी रस्पी है तो हो बाला पनीर नहीं यह नई आधे बनाते हैं यह दहीं कोकिन यह थे शर्कप्रिक आपू kıशिझ रहाएव गै上 पर टूर्ला से पालियों यह उसलिए मैंने यह दो घंटे के लिए रख दिया और उसमें से जो दही में से जो एक्स्टा पानी सा वो सारा बाहा निकल गया और दो घंटे वाद वो मेरा दही यह ऐसा यह देखिए यह ऐसा एक पनीर की तरह बन गया है अब मैं इसको एक जोंका दूँगी यह देखिए मैंने फ्राइपन की करने ilusk round श Harini I dimasal चमर्फ खेंसर दोकोता है जेला जाकता है जैसे कि आप चाबवल के साथ यह आश्यामा खा सकते ओं यह द देखिए मैं सिरफ इतना साल चो चमिश में पटर साल गया है यह देखिए यह दौथ means recommend एमाट बेंधिट ज़े आधी करने ने महीं रही यह देखिए हमारा तेल गरम हो चुका है इसमें सबसे पहले जीडा डालूगे यह लसुन हो और यह हरी मिज़ यह तीनों ही डालनी है इसमें कोई प्याद गयारा कुछ भी नहीं डालना आपको इसमें सिर्फ इन तीजों का रही तेस होना थे इसमें अब इसको धीमी आशे इसमें को सलोग एक पर प्राइव करें कि यह हमारा लसून रची और जीरा प्राइव हो रहा है वह एसे ही इसको वने देना है जब तक ही यह लसुन हलका ब्राउन नहीं हो जाता यह पनीड है जो खाने में बहुत जादा टेस्टी लगता हमारे पंजाम में तो यह पहुत लेकिन आप एक बारी ज़रूर इसे ट्राइब करके देखिए आपको इसका टेस्ट इतना अच्छा लगीगा कि आप डेली डेली इसको बनाए होगे यह देखिए यह हमारा फ्राइब हो चुका है अब मैं गयास का फ्रेम आफ कर दूंगी अब मैं इसे इस तहीं में डाल दूंगी आपको भी ऐसे सारा इसमें डालना है यह देखिए आप अब मैं इसमें यह आदा चमश नमक डाल रही हूँ आप ब्लैक सॉल्ट भी डाल सकते हो यह आपकी इच्छा है आपको जैसा चलता और इसमें कुछ भी नहीं डालना अगर अ अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी इड करके इसको थोड़ा सा पतला बनाओनां जादा नहीं जिस हबसा Ayam सेаюсь सलीम की inclus и यहां साल जयए चैसे तहीं करना आपका लिग इसमें तोड़ा थोड़ा थोड़ा अरो Isn't Takis' अब थोड़ा थोड़ा डालकर ऐसे हिलाते रहना है और ये दिखी एसा पनीर चाहिए आपको और इसके ये बन के रेडी है अब हम इसके ऊपर ये थोड़ा सा हरा धनिया ये देखिए ये हरा धनिया डालने से इसका टेस्ट और ज्यादा बहुत अच्छा बन जाता है यह दही का पनीर हम बनाते हैं यह बहुत थंडा होता है और बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है जब हम जीरे का और लसुन का तरका सिर्भ इसमें लगते हैं उसका टेस्ट ही बहुत अलग है गर्मी-गर्मी में आप भी अपने घर में इसको बनाईए और खाने को एंजोय कि अगर आपको मिरी रेस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज कोमेंट करके बताईे थैंक यू थामिर टेस्ञा अचे-ईरणक्षम्याी me